अस्सलाम वालेकुम, hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ साइमा और आप सबको अपने चैनल पर वेलकम कहती हूँ। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? दुआ है आप बिल्कुल ठीक ठाक हों और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज का व्लॉग बहुत इंटरेस्टिंग है, नाइट का ये व्लॉग है। हम लोग डिनर प्लान किया था, आज का डिनर बहुत स्पेशल है और मैं यहाँ रेडी हो रही थी तो मैंने कहा चलें मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं कैसे रेडी होती हूँ। सिंपल सा मेकअप ट्यूटोरियल है बट बहुत अच्छा लगेगा, आई होप आपको पसंद आएगा। तो चलें जी शुरू करते हैं अपना आज का व्लॉग। मेरी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है और मैं अपने जो ना ब्यूटी प्रोडक्ट्स का बहुत ज़्यादा ख्याल रखती हूँ, बहुत केयर के साथ उनको इस्तेमाल करती हूँ। तो सबसे ज़्यादा जो Makeup sponge यूज़ होता है ना फेस के ऊपर, उसने अप्लाई होना होता है, तो उसका बिल्कुल अच्छी क्वालिटी का होना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने यहाँ पर जो ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ करती हूँ वो है facemade वालों का। इनकी कुछ जो है ना ख़ास चीज़ें जो है ना वो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगी कि ये जो आ, हमारा ब्यूटी ब्लेंडर है ना, ये ट्वेल्व पैक के अंदर भी आता है और सिंगल सिंगल भी आप इसको ले सकते हैं। लेकिन मैं इसको इस तरह ट्वेल्व वाला इसलिए ख़रीदती हूँ कि हर दो तीन महीने के बाद आपको ना अपना ब्यूटी ब्लेंडर चेंज कर लेना चाहिए। डिपेंड करता है कि आप कितना उसको यूज़ करते हैं, क्योंकि आपको पता है अगर इस इस ब्यूटी ब्लेंडर ठीक नहीं होगा तो आपकी स्किन के ऊपर जो है ना रैशेज़ आएंगे, स्किन ख़राब होगी आपकी। तो मैं तो इन चीज़ों का बहुत ख्याल रखती हूँ। ये ब्यूटी ब्लेंडर जो है ना, ये इसमें क्या क्वालिटी है जी, ये दोनों मतलब क्रीम और पाउडर दोनों के लिए ना आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और दोनों के लिए बड़ी अच्छी सी ना ये फिनिशिंग इससे आती है। तो इस तरह बड़ा पैक मंगवाने से क्या होता है कि मुझे फ़िक्र नहीं होती कि जी मेरा ब्यूटी ब्लेंडर ख़राब हो गया, और ट्वेल्व का पैक है और इसकी प्राइस भी बहुत रीज़नेबल है। एक और चीज़ इसकी क्वालिटी मैं आपको बता देती हूँ कि सॉफ्ट बहुत है ये, और जो आपने जो भी प्रोडक्ट लिया है ना वो अपने अंदर बहुत कम एब्जॉर्ब करता है, आपके फेस के ऊपर ज़्यादा आती है, ब्यूटी ब्लेंडर के अंदर कम जाती है, इसलिए ये मैं इसको प्रेफर करती हूँ। काफ़ी ज़्यादा शेप्स और बहुत सारे खूबसूरत कलर्स भी इन्होंने इसको पैक किया है। और अगर आप इसको इसकी लाइफ को बढ़ाना चाहते हैं ना, तो जब क्लीनिंग करें इसकी, इसको वॉश करें या इसको जब आप अप्लाई करें तो बहुत ज़्यादा प्रेशर दे के ना करें, उससे क्या होता है कि डैमेज होने का ख़तरा होता है इसको। तो लाइट प्रेशर दे के जब इसको यूज़ करेंगे ना तो प्रोडक्ट भी सही अप्लाई होती है। इसके अलावा तो चलें जी बातें साथ साथ होती जाएंगी। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले रेडी होने लग पड़ती है। सबसे पहले मैंने मॉइस्चराइज़र यूज़ किया, अच्छा सा जो आपका मॉइस्चराइज़र हो वो यूज़ करें। इसके बाद मैंने इस फेस पे लगाया अपना प्राइमर, और इसके साथ साथ मैं आपको facemade के थोड़ी सी और क्वालिटीज़ बता दूंगी कि facemade का ना ऐप स्टोर पर ऐप भी है, तो आप वहाँ पे इसको जब डाउनलोड कर लेते हैं ना तो वहाँ से क्या होता है जी, आपको बहुत सारी ब्यूटी टिप ट्रिक्स जो है ना पता चलती रहती हैं। इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर, यूट्यूब पर, हर जगह पे इन इनके ना जब आप फॉलो कर लेते हो तो उससे भी काफ़ी जो है ना टिप एंड ट्रिक्स पता चलती हैं।
प्राइमर लगाने के बाद मैं फाउंडेशन अप्लाई करूँगी और ये फाउंडेशन मैं अपने ब्यूटी ब्लेंडर से ही अप्लाई करूँगी। और मैं, मेरी जो तरीका है वो ऐसे ही है कि मैं अपने जो है ना ब्यूटी ब्लेंडर के ऊपर ही प्रोडक्ट लेकर तो देन मैं अपने फेस पे अप्लाई करती हूँ। तो बस हम इसको अच्छे से पूरे फेस पे अप्लाई करेंगे और आप देखेंगे कितना, कितने स्मूथ तरीके से ये ब्लेंड करेगा और अप्लाई करने में भी कितना अच्छे से अप्लाई हो रहा है। अभी मैं आपको ब्यूटी ब्लेंडर दिखाऊंगी कि उसके अंदर प्रोडक्ट नहीं गई है, बस ऊपर ऊपर ही रहती है। और ये बहुत ही सॉफ्ट है और जितनी नाजुक स्किन होती है उसके लिए तो मैं कहती हूँ बहुत परफेक्ट है। तो चलिए इसको अप्लाई कर लेते हैं अच्छे से ताकि पूरे फेस पे फाउंडेशन अच्छे से लग जाए। और जो फाउंडेशन का जो कलर है ये मेरा विंटर में चेंज हो जाता है और समर में मेरा <laughs> चेंज हो जाता है, क्योंकि स्किन टोन जो होती है ना विंटर में डिफरेंट होती है और समर में डिफरेंट हो जाती है। तो मैं इतना ज़्यादा तैयार एक्चुअली नहीं होती हूँ घर में डेली रूटीन में, लेकिन जब कभी डिनर प्लान किया हो या फैमिली के साथ बाहर जाना हो तो स्पेशल मौक़ों पे तो थोड़ा बनता है। आज जी डिनर डेट पर जा रही हूँ मैं अपनी फैमिली के साथ, और जैसे कि आपको मैंने बताया था कि मम्मा पाकिस्तान वापस जा रही हैं, तो हम लोग इनको लास्ट टाइम जो है ना आज डिनर पर लेके जा रहे हैं, क्योंकि वीकेंड है तो हमने कहा जी आज हम जाएंगे क्योंकि नेक्स्ट वीक मामा की फ़्लाइट है। तो बस इसी इसीलिए मैं आज अच्छे से तैयार हो रही हूँ कि मम्मा को ये फील ना हो कि जी मैं उदास हूँ और मैं जो है ना आ, जो है ना खुश नहीं हूँ उनके जाने से। मैं चाहती हूँ वो खुशी से जाएँ और मैं मैं बिल्कुल उदास होना नहीं चाहती, क्योंकि यहाँ से वो जब उदास होकर जाएंगी तो उनका ट्रैवल बहुत मुश्किल से गुजरेगा। खैर यहाँ पर जनाब जी मैंने जब अच्छे से हमारी फाउंडेशन लग गई थी तो फिर मैंने लगाया है अपनी आई के नीचे कंसीलर, उसको मैंने अच्छे से टैप टैप किया है। देन हमने यहाँ पर अपना जो है ना आई शेड लगाया है, मैंने मेरून आई शेड लगाया था, थोड़ा डार्क सा लेकिन बहुत लाइट सा, मतलब डार्क कलर चूज़ किया था लेकिन लाइट लाइट सा लगाया था। देन मैंने अपना लाइनर अप्लाई किया है। लाइनर मैं ज़रूर लगाती हूँ आम रूटीन में भी, अगर मैं फाउंडेशन ना भी लगाऊँ ना तो लाइनर और मस्कारा लगा लेती हूँ, लिपस्टिक लगा लेती हूँ, तो लगता है मेरा मेकअप कंप्लीट हो गया। लेकिन आज तो मैं पूरा तैयार हुई हूँ। और यहाँ पर फिर हमने जी अपना आई लाइनर लगाने के बाद मस्कारा लगाया है। देन फिर हमने अपना जो है ना ब्लश लगाया है, और ब्लश लगाने के बाद ब्लश भी जो है मैंने थोड़ा सा मेरून कलर का पिंक सा शेड दिया है। और इसके बाद अब हम लगाएंगे लिपस्टिक। लिपस्टिक भी मैं डार्क कलर की लगा रही हूँ क्योंकि नाइट में जा रहे हैं, और मैंने लाइट कलर का स्वेटर चूज़ किया था। और स्वेटर और जो है ना पहनने के बाद मेकअप करना बहुत मुश्किल काम है क्योंकि मुझे बहुत गर्मी लग रही थी। पंखा मैंने साथ ही लगाया हुआ था। साथ में मैंने अभी नई जो है ना लिपस्टिक बाय की थी, तो वो मैंने अप्लाई किया डार्क कलर की, और ये अच्छी लग गई है मुझे। मुझे जो है ना पिंक शेड वाले कलर जो होते हैं ना बहुत कम सूट करते हैं, लेकिन जैसा डार्क कलर मेरून कलर होता है या डार्क ब्राउन होता है, ऐसा कलर मुझे सूट कर जाते हैं। तो मुझे लग रहा है कि मुझे सूट कर गया है, आप ज़रूर बताइएगा कमेंट करके कि कैसा लग रहा है।
हाइलाइटर अप्लाई करने के बाद जी मेकअप हो गया था मेरा कंप्लीट और इसके बाद मैंने हाई पोनी बनाई है क्योंकि सब मुझे आवाज़ें दे रहे थे कि टाइम हो गया तो मैंने कहा मैं ऐसा थोड़ा सा, मैंने थोड़े दिन पहले टिकटॉक पे देखा था इस तरह के बाल किसी को बहुत सूट कर रहे थे तो मैंने कहा चले ये जल्दी से बनने वाले सिंपल से बाल हैं तो यही मैं आज बना लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने भी जो है ना अपने थोड़े से बाल उठा के हाई पोनी की है और फिर हमने उसके साथ जो है ना अब रेडी हो गए हैं। सबसे लास्ट में मैं अपने इयरिंग्स पहन रही हूँ और मैंने क्योंकि लिप कलर जो लगाया उसी कलर के मैंने अपने इयरिंग्स चूज़ की हैं और ये अभी अभी जो है ना लास्ट टाइम जब मम्मा आए थे तो किसी ने पाकिस्तान से जो है ना हमारे फैमिली फ्रेंड है, उन्होंने हमें ये ज्वेलरी गिफ्ट की थी। Facemade multi colour makeup sponge अगर आप परचेज़ करना चाहेंगे ना तो उसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूँगी, तो वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। एंड पे जी आपको पता है मेकअप स्प्रे किया मैंने और मैं हो गई हूँ रेडी और ये देखें जी फाइनल लुक। ठीक है जी, कैसा लग रहा है ज़रूर बताइएगा। रेडी हो जाते हैं, जल्दी जल्दी शूज़ पहनते हैं। मुझे थोड़ा टाइम इसलिए लग गया, मैं जल्दी जल्दी कर लेती हूँ मेकअप, लेकिन आज टाइम इसलिए लग गया था कि जी थोड़ा सा क्या था कि वीडियो भी मैंने बनाई साथ साथ ना आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए, तो इसलिए टाइम लग गया था। साथ में मैंने अपने शूज़ शूज़ जो पेयर अप किए हैं वो मैंने अपने कोट से मैच किए हैं कि पहले मैंने दो कलर के कोट निकाले थे, एक मैंने ब्लैक निकाला था कि देखती हूँ जो सूट करेगा, क्योंकि शूज़ में दोनों ही कलर थे, ब्लैक और ये ग्रे। तो मुझे लगा कि बच्चों से मैंने पूछा, मैंने कहा मम्मा ये आपको ज़्यादा बेटर लग रहा है और ये थोड़ा वार्म भी ज़्यादा था क्योंकि बाहर बहुत सर्दी है, तो ये मैंने पहन लिया इसके साथ। और अब हम रेडी हैं, चलते हैं और आपको दिखाती हूँ कि हम कहाँ जा रहे हैं, खाना कौन सा है हमारा आज खाने के लिए। खाना खाने के लिए हम आए हैं जी सॉल्ट एंड पेपर पर और <laughs> मैं आपको बताऊं यहाँ पर हमने काफ़ी अरसे बाद में, काफ़ी सालों बाद आए हैं क्योंकि मामा को चाइनीज़ बहुत पसंद आया था। यहाँ पे हमने जिस जिस लोकेशन पे उनको चाइनीज़ खिलाया ना उनको बहुत पसंद आया था, तो हमने कहा चलें जी एंड भी जब वो लास्ट डिनर करने के बाद वो जा रहे हैं तो हम उनको चाइनीज़ ही खिलवाते हैं। हम यहाँ पे उनको ले आए थे सॉल्ट एंड पेपर पर और यहाँ हमने बहुत समझ ले कोई पंद्रह बीस साल पहले खाना खाया था, तो आज हमने डिसाइड किया चलें यहाँ ले जाते हैं इनको कि कैसा इनको लगता है। लेकिन आप यकीन करें हमने खाना ऑर्डर किया और मुझे बिल्कुल भी हर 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 एक की अपनी पसंद है, लेकिन एक तो इनके चावल आप देख रहे हैं कितने ड्राई हैं, ऑयल बिल्कुल भी नहीं था। हाँ चाइनीज़ राइस में ऑयल नहीं होता, लेकिन इनका बिल्कुल स्पाइस और जो सॉल्ट का भी फ्लेवर था, सॉस का भी जो फ्लेवर था बहुत ही लेस था। और ओवरऑल जो है ना, जो इनकी ग्रेवी हमने मंगवाई है वो भी बस समझ लें कि ना एवरेज थी कि अगर आपने बस खाना खाना और पेट भरना ये था। मैंने कहा जितना हमने आज अच्छा डिनर प्लान किया था ना कि चलो जी हम इन्हें यहाँ लेके जाते हैं तो अच्छा होगा, क्योंकि काफ़ी देर से हमने इनका नाम सुना है, लेकिन खाना बिल्कुल समझ लेना कि हमने सिर्फ पेट ही भरा और कुछ नहीं था कि कोई आप खाने को इंजॉय नहीं कर रहे। लेकिन हमने खाना माशाल्लाह जब देख रहे हैं हमने सारे ही काफ़ी ज़्यादा खाना मंगवाया था, डिफरेंट डिफरेंट फ्लेवर ऑर्डर किए थे। कोई एक भी फ्लेवर जो था ना वो ये नहीं था कि जी बड़ा अच्छा था, सबको कलर ज़्यादा दिए हुए थे, फ्लेवर बहुत लेस थे। खैर हमने यहाँ पे खाना खाया जैसे भी खाया, और बाकी जो है ना हमने पैक करा लिया था क्योंकि वेस्ट तो हमने करके नहीं आना था। इजाज़त चाहती हूँ आप सबसे। व्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, लाइक किया करें और प्लीज़ ज़रूर शेयर किया करें। Thanks for watching. Instagram का लिंक शेयर कर रही हूँ, इस पर भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा। Bye, love you guys.